हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Spermatogenesis और Oogenesis से जुड़े हुए ऐसे ट्रिक के बारे में जानेंगे जो कि BIOLOGY के ह्यूमन रिप्रोडक्टिव से जुड़ा हुआ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे हर साल आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम और जितने भी BIOLOGY से जुड़े हुए कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उन सभी एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Spermatogenesis की, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म की। तो Spermatogenesis में कुछ स्टेप होते हैं जिसमें कि कुछ सेल भाग लेते हैं, जैसे कि सबसे पहला सेल है जर्मिनल एपिथेलियम, दूसरा है स्पर्मेटोगोनिया, तीसरा है स्पर्मेटोसाइट, चौथा है स्पर्मेटिड्स और लास्ट है स्पर्म। तो आपके एग्जाम में बिना सीक्वेंस के ऑप्शन दिया होता है और उसमें से सही ऑप्शन आपको चूज़ करना होता है। तो यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले जर्मिनल एपिथेलियम है, लेकिन इसके बाद के जितने भी सेल है सब में स्पर्म कॉमन है और इसी की वजह से एग्ज़ाम में कंफ्यूजन होता है। तो इसे याद करने के लिए मैंने ट्रिक बनाया हुआ है जर्मनी गोवा सिटी। तो जर्मनी से हो गया जर्मिनल एपिथेलियम, फिर इसके बाद है गोवा। तो स्पर्मेटोगोनिया में आप देख सकते हैं गोनिया लिखा हुआ है, स्पर्म कॉमन है जैसा कि मैंने बताया तीनों में, तो आप गोवा से गोनिया याद कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है सिटी, तो सिटी का जो सी है ये हो जाएगा स्पर्मेटोसिस्ट का सी, वहीं उसके बाद टी है तो स्पर्मेटिड्स का टी। आइए मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसा कि जो सेल है वो सेल है germinal epithelium, spermatogonia, spermatocyst, spermatids और स्पर्म। तो इसके लिए ट्रिक है जर्मनी गोवा सिटी। तो जर्मनी से हो गया जर्मिनल एपिथेलियम, फिर उसके बाद स्पर्म तीनों में कॉमन है तो इसको कैसे याद करेंगे, तो जर्मिनल एपिथेलियम के बाद है स्पर्मेटोगोनिया, तो आप गोवा से गोनिया याद कर सकते हैं। स्पर्मेटोगोनिया के बाद है स्पर्मेटोसिस्ट, तो यहाँ पर सीटी का जो सी है वो सिस्ट याद कर सकते हैं। स्पर्मेटोसाइट के बाद है स्पर्मेटिड्स, तो आप देख सकते हैं स्पर्म के बाद टिट्स आ रहा है तो मतलब टी आ रहा है, तो सीटी का जो ये टी है ये हो जाएगा स्पर्मेटिड्स, और स्पर्म इसके बाद है तो स्पर्म आप ऐसे भी याद कर सकते हैं। I hope आपको ट्रिक समझ में आ गई होगी, जर्मनी गोवा सिटी। तो आइए अब हम इसके प्रोसेस को भी देख लेते हैं। सबसे पहले है जर्मिनल एपिथेलियम, जिसमें कि माइटोसिस डिवीज़न होता है और फॉर्मेशन होता है स्पर्मेटोगोनिया का, और स्पर्मेटोगोनिया में क्रोमोसोम नंबर डिप्लॉयड होते हैं। फिर से स्पर्मेटोगोनिया में माइटोसिस डिवीज़न होता है और बनता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, और इसमें भी क्रोमोसोम नंबर डिप्लॉयड होता है। अब इसके बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस डिवीज़न होता है और मियोसिस डिवीज़न के फलस्वरूप बनता है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, और इसमें क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाते हैं। तो याद रखिएगा कि सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में क्रोमोसोम नंबर हाफ होता है, यानी कि हैप्लॉयड होता है।
फिर उसके बाद सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में फिर से मियोसिस डिवीजन होता है, यानी कि मियोसिस सेकेंड होता है और उसके थ्रू बनता है स्पर्मेटिड्स और लास्ट में स्पर्मेटिड्स से स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और ये फॉर्मेशन डिफ्रेंसिएशन के थ्रू होता है और इस प्रोसीजर को हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि स्पर्मेटिड से स्पर्म बनने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं हम स्पर्मियोजेनेसिस। आइए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं ऊजेनेसिस की। ऊजेनेसिस का मतलब है फॉर्मेशन ऑफ ओव्यूम। तो ऊजेनेसिस को आप उसी तरह यानी कि Spermatogenesis की तरह याद कर सकते हैं। इसमें सबसे पहला सेल है जर्मिनल एपिथेलियम, उसके बाद ऊगोनिया, फिर है ऊसाइट, फिर है ऊटाइट, फिर लास्ट में है ओवम। तो इसके लिए भी सेम ट्रिक है, जर्मनी गोवा सिटी। तो जर्मनी से हो जाएगा जर्मिनल एपिथेलियम, उसके बाद है गोवा, तो गोवा में ऊगोनिया, ये आप देख सकते हैं कि ऊगोनिया, ऊसाइट, ऊटाइट सभी में ऊ कॉमन है। तो जो ऊगोनिया है तो इसमें देख सकते हैं गो आ रहा है, इसलिए यहाँ पर हमने लिया है गोवा। फिर उसके बाद है ऊसाइट, तो ऊसाइट में आप देख रहे हैं सी आया है तो सिटी का सी। फिर उसके बाद है ऊटाइट, तो ऊटाइट में आप देख रहे हैं टी आ रहा है, तो सिटी का जो टी है वो हो जाएगा ऊटाइट्स के लिए। इसके बाद है ओवम, तो ओवम को आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि लास्ट में आता है ओवम। तो आइए इसके स्टेप को भी देख लेते हैं कि किन स्टेप से होकर ये गुजरता है। तो सबसे पहले है जर्मिनल एपिथेलियम, इसमें माइटोसिस डिवीज़न होता है और बनता है ऊगोनिया। तो ऊगोनिया में क्रोमोसोम नंबर डिप्लॉयड होती है। फिर ऊगोनिया में होता है माइटोसिस डिवीज़न और बनता है प्राइमरी ऊसाइट्स और ये भी डिप्लॉयड होता है। तो यदि हम बात करें प्राइमरी ऊसाइट्स की, तो यह फीमेल में एम्ब्रियो के समय ही डेवलप हो जाते हैं, यानी कि जब बेबी गर्ल माँ के पेट में होती है तो उसी समय उसके ओवरी में प्राइमरी ऊसाइट बन जाते हैं and arrest in diploid stage of prophase first. इसके बाद जो लड़की है वो मैच्योर होती है, यानी कि एडल्ट स्टेज में आती है, तो पोलर बॉडी और सेकेंडरी ऊसाइट मिलकर बनाते हैं ऊटिड और ऊटिड से बनता है ओवम। तो ये स्टेप है फॉर्मेशन ऑफ ओवम का। तो इस प्रकार से आप Spermatogenesis और ऊजेनेसिस को ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Sperm Pathway की, जो कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं कि हम कैसे इसे ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। तो आइए ट्रिक को समझने से पहले हम समझते हैं कि कौन से पाथवे से होकर स्पर्म गुजरता है। तो सबसे पहले है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, जहां पर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद ये जाता है एपिडिडेमिस में, इसके बाद ये जाता है वैस डेफरेंस में, इसके बाद ये जाता है इजैकुलेटरी डक्ट में, इसके बाद ये जाता है यूरेथ्रा में और यूरेथ्रा के बाद लास्ट में जाता है पेनिस में। तो ये पूरा पाथवे है स्पर्म के ट्रैवलिंग का। तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाया है और ट्रिक है सेवन अप। तो आइए ट्रिक के माध्यम से इसको समझते हैं। तो सेमिनिफेरस यानी कि एस, एपिडिडाइमिस यानी कि ई, वास डेफरेंस यानी कि we, ejaculatory duct यानी कि ई, और ई के बाद एन है, एन का मतलब यहाँ पर कुछ नहीं होगा। इसके बाद है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा का यू, और उसके बाद है पेनिस यानी कि पी। तो इस तरह से आप देख रहे हैं ट्रिक बन रहा है सेवन अप। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप स्पर्म के पाथवे को याद कर सकते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट याद रखिएगा, यदि आपको मिलता है रेटे टेस्टिस तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि रेटे टेस्टिस सेमनीफेरस ट्यूब्यूल और एपिडिडाइमिस के बीच आता है। यदि एग्जाम में रेटे टेस्टिस आता है तो आपको इसे सेमनीफेरस ट्यूब्यूल और एपिडिडाइमिस के बीच रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें कि हमने Spermatogenesis, Oogenesis और स्पर्म के पाथवे को डिटेल से और ट्रिक के माध्यम से जाना। तो आपको यह ट्रिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि ट्रिक अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पर ट्रिक बनाऊं तो आप उस टॉपिक को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके लाइक और शेयर करने से हमें मोटिवेशन मिलती है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।